बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम देखने वाले हैं कि tan h function क्या होता है, जिसे टेंज, हाइपरबोलिक टेंजेंट फंक्शन बोला जाता है। लेट्स सी, ये आपके सामने स्क्रीन नजर आ रही होगी आपको। जो लोग लाइव देख रहे हैं या जिन लोगों ने बाद में वीडियो देखनी, परेशान ना हो, ये हम एक सीटिंग में तीन चार टॉपिक को कवर करते हैं, फिर उसको साथ में रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं। So that's why tan H function मैंने कैसे याद किया, मुझे नहीं याद होता था tan H, tan H बड़ा डिफिकल्ट है। मैंने सीधा इसको बोल दिया तन्हा फंक्शन, ना इधर का ना उधर का, यानी जीरो पे खड़ा है <laughs> ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव, जीरो सेंटर्ड है। वो कहता है मैंने इधर को जाना है, जीरो से पीछे वाले कहते हैं नहीं इधर को आ जा, वो कहता है नहीं नहीं इधर को आ। ये वो वाली फुप्पो है जो लड़की की भी फुप्पो है लड़के की भी फुप्पो है, दोनों की शादियों पे पहुंच नहीं पा रही होती। tan h function, ठीक है, मतलब लड़के की भी फुप्पो है लड़की की भी फुप्पो है और शादी हो रही है दोनों की, ये दोनों साइडों पे बेचारी नहीं पहुंच पाती, कभी उधर मेहंदी अटेंड करती इधर वाले नाराज हो जाते, इधर आती तो उधर वाले हो जाते हैं। तो this is tan H hyperbolic tangent function. Tangent क्या होता है किसी को पता है? एक दायरा होता है, उसके साइड से एक लाइन निकलती है टेंजेंट बनाती हुई, ठीक है, हाइपरबोलिक टेंजेंट फंक्शन। अब हाइपरबोला क्या होता है अगर किसी को नहीं पता है तो इसको सर्च कीजिएगा और ये आपको और भी क्लियरली समझ आ जाएगा, ठीक है। हाइपरबोलिक टेंजेंट फंक्शन मैंने आपको देसी मिसाल से समझा दिया, आपको वही चीज साइंटिफिकली अंग्रेजों ने भी समझा देनी है। So this is a keyword जो आप लिख लें, मैं साथ साथ बताता रहता हूँ, क्योंकि जब मैंने आपको बोला है ना कि लास्ट में हमने एक छोटा सा एग्जाम रखना है और वो इसी वजह से है, इन्हीं क्वेश्चंस में से वो क्वेश्चंस होने हैं। ओके जी, this is very similar to sigmoid logistic activation function, but there is a but साहब इनसाइड। यहाँ पे हमारे पास ये था सिग्मॉइड, इसी तरीके से tan h है, ये जीरो सेंटर्ड नहीं था जो इसकी खामी थी। वो कहते लो जनाब खामी दूर, एस शेप भी वैसी है, सब कुछ वैसा है, but the difference in the output range of minus one to plus one, सही है। In tan h the larger the input more positive, the closer the output value will be to one. यहां पे यानी कि एक्सट्रीम वैल्यूज वन पे रहेंगी, स्मॉलर जो है वो नेगेटिव वन पे रहेंगी, यही तो रेंज होती है ना, ठीक है। tan h की इक्वेशन आपके सामने है, e की पावर x माइनस e की power minus x divided by e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x। कोई मुश्किल फॉर्मूला नहीं है, यकीन मानो। वो जो पिछला था ना वन ओवर वन प्लस या वन माइनस था, वन प्लस ई की पावर माइनस एक्स, इसी तरीके से यहाँ पे एक्स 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 की पावर लगा देनी है values, and it will spit out.
a value जो आपके पास tan h activation function की होगी। तो एक्टिवेशन फंक्शन बेसिकली ये इक्वेशन है, नथिंग मोर देन दैट। सही है, ओके, समझ आ गई सिग्मॉइड और tan h में क्या फर्क है। चलो अब आगे देखते हैं एडवांटेजेस इसके, जो पिछले की खामियां थी इसके एडवांटेजेस। ये जीरो सेंटर्ड है, यानी कि इसका सेंटर जीरो है। The prediction is simple, that is based on the threshold probability value. ठीक है, अब हम उसको देखते हैं कि किस तरीके से सिंपल है। आपके पास ये भी प्रोबेबिलिटी को बताता है, बट आपके पास किसी चीज की नेगेटिव वैल्यूज को भी ये डील करता है। हाउ इट डील्स और कहाँ पे यूज होना उसके यूज केसेस हम देखते हैं। But before that, tanh also comes with the vanishing gradient problem just like sigmoid function. Reason क्या है? है तो ये भी एस फंक्शन, इसके भी कोने एस की तरह ही है, फ्लैटन, राइट? तो वैनिशिंग ग्रेडियंट आ गया। समझ आ गई बात की? तो वैनिशिंग ग्रेडियंट इसका भी मसला है। अब vanishing gradient, vanishing gradient, vanishing gradient आई जा रहा है, इसका हल भी तो कोई होना चाहिए। Let's see. Rectified linear unit function, this is another type of function which is called ReLU. आपने पंजाबी में सुना होगा ReLu कट्टा, ReLu कट्टा होता है वो। वो क्या होता है वो आप जाने, आपका काम जाने फाइंड आउट करना, क्योंकि यहाँ पे बर्गर बच्चों को पंजाबी नहीं बनाया जा रहा। देयर आर फ्यू थिंग्स जो हम यहाँ पे कर रहे हैं वो है study. Let's see in this function, आप चेक करें, अच्छा ग्राफ को देखें आपको समझ आ जानी। आपके पास जीरो से स्टार्ट होके पॉजिटिव वैल्यूज तक जा रहा है ReLu फंक्शन, सही है। अभी पढ़ते हैं। In this function outputs for the positive inputs can range from zero to infinity. इसमें कोई रेंज माइनस वन से प्लस वन नहीं है, जीरो टू इंफिनिटी, ठीक है, इंफिनिटी तक है, जीरो से स्टार्ट होके, मतलब ये इसमें नेगेटिव वैल्यूज नहीं कंसीडर होती। अब समझिएगा इस चीज को। Although it gives an impression of a linear function, ये इंप्रेशन तो देता है कि लीनियर है क्योंकि इसकी ये इस तरीके से जीरो से ऑनवर्ड है, बट क्यों नहीं है linear? Because ReLu has a derivative function and allows for back propagation. समझ आई? While simultaneously making it computationally efficient. Because of the derivative function, जो इसका डेरिवेटिव फंक्शन है वो होता है जिसकी वजह से आप इसके डेरिवेटिव फंक्शन की बेस पे बैक प्रोपेगेशन कर सकते हैं, ठीक है। द मेन कैच, जो मेन कैच है ना यहाँ पे, ReLu function does not activate all the neurons at the same time, ठीक है, सिर्फ वही एक्टिवेट करता है जिसकी इसने वैल्यू दिखानी हो। उसकी रीजन क्या है, जब हम इसको अप्लाई करेंगे आपको नजर आ जाएगा। और ये लफ्ज आपको जब भी आप आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क की एग्जांपल देख रहे होंगे बहुत दफा नजर आने वाला है, ReLu.
ठीक है। The neurons will only be deactivated if the output of the linear transformation is less than zero. सही है। इन चीजों को छोड़ के ये आपके पास है जी ReLu फंक्शन। मिसाल दूं आपको एक, अक्सर औकात आप रिग्रेशन में ना एज को प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं या किराए को होते हैं ना, कर रहे होते हैं। आपके पास एज माइनस में आ जाए तो उसका हल क्या होगा? माइनस में एज होती है किसी की? नहीं होती। किराया माइनस में होता है कि कंडक्टर आके आलो फड़ो ਤੁਹਾਡੇ ਵੀਹ ਰੁਪਏ ਦੇਣੇ ਅਸੀਂ, नहीं ना होता। रीजन क्या है? रीजन ये है कि there are some defined rules in mathematics जिनको फॉलो करना पड़ता है। ReLu can be helpful at that point कि जो माइनस की वैल्यूज हैं सारी जीरो के इक्वल, भाई पॉजिटिव वाली दिखा दो। मतलब ये कि अगर एक कंडक्टर का भतीजा आ गया बस में बैठ के और वो उसे कहता है ये लो बेटा चीज खा लेना, वो उसको माइनस किराया नहीं दे रहा, वो उसको भतीजा समझ के पैसे दे रहा है। एट द एंड उसने किराया नहीं लिया, विच इज कॉल्ड जीरो। तो माइनस में किराया नहीं हो सकता किसी भी सिचुएशन में। तो देयर आर फ्यू थिंग्स जिनका माइनस वैल्यू नहीं होती। हाइट माइनस में नहीं हो सकती। वो क्या हाइट में माइनस सिक्स, बंदा जमीन च बढ़िया है। वी कांट से दीज थिंग्स ना, माइनस में चीजें नहीं होती कुछ। So that's why we use ReLu activation function. यही वजह है कि जब माइनस में वैल्यू आती है ना, वो एक्टिवेशन फंक्शन काम ही नहीं करता। वो कहता मैं नहीं काम करता, जो मैं नहीं बोलता, तो वो उस वहां पे फिर जीरो हो जाता है। इस बंदे की दुश्मन है माइनस वैल्यू, ये उनसे बड़ा चिढ़ खाता है और वहां पे एक्टिवेट नहीं होता। ठीक है, अब देखते हैं इसके फंक्शन के advantages. Since only a certain number of neurons are activated, वही जो पॉजिटिव हैं, the ReLu function is far more computationally expensive, uh, efficient when compared to sigmoid and tanh function. ठीक है, वहां पे जीरो वाले भी हो रहे हैं, नेगेटिव वाले भी हो रहे हैं, ऊपर वाले भी हो रहे हैं। यहाँ पे वही होंगे जो जीरो से ऊपर है, राइट? तो खुद ब खुद ऑटोमेटिकली वो एफिशिएंट हो गया। ReLu accelerates the convergence of gradient descents towards the global minimum of the loss function due to its linear non-saturating property. ये एक लाइन लिख लें अपने पास, ये एक्सेलरेट करता है कन्वर्जेंस को ग्रेडियंट डिसेंट की towards the global minimum of the loss function. नहीं समझ आई?
चलें, तीन कीवर्ड्स अब लिखें, हम इसको सिस्टमेटिकली पढ़ते हैं। सबसे पहला कीवर्ड ग्रेडियंट डिसेंट क्या होता है, फिर उसकी कन्वर्जेंस क्या होती है, second convergence of gradient descent. तीसरी चीज आप लिखें कि global minimum of loss function क्या होता है। अब जरा इसको गूगल पे सर्च कीजिएगा या चैट जीपीटी पे कर लें। Global minimum of the loss function वो क्या है और ReLu कैसे एक्सेलरेट करता है कन्वर्जेंस को ग्रेडियंट डिसेंट की टुवर्ड्स that point. मैं चैट यहाँ पे ओपन कर देता हूं। अब जो लोग कैमरे बंद करके बैठे ना, यकीन मानो तो कक कंडा समझ नहीं आनी। आ भी गई था तो आप कॉन्फिडेंट फील नहीं करेंगे कि मैंने कुछ सीखा है। ये नेचर है, यकीन माने। Global minimum of the loss function, यानी कि लॉस फंक्शन का ग्लोबल मिनिमम, के मिनिमम लॉस फंक्शन कहां पे होगा, उस पॉइंट की तरफ ये ग्रेडियंट डिसेंट को लेके जाता है, हेल्प करता है उसे। और हेल्प आम हेल्प नहीं करता, एक्सेलरेशन दबाता है उसकी तरफ, ठीक है। अब ग्रेडियंट डिसेंट क्या करता है, मेरी बात सुनिएगा बड़ी गौर से। ग्रेडियंट डिसेंट बार बार चीजों में ना चेंजिंग लेके आता है, इटरेटिवली चेंज करता है वेट्स, बायसेस और डिफरेंट पैरामीटर, हर दफा लॉस को कम कर रहा है, ठीक है, लॉस को कम कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है। कन्वर्जेंस वो पॉइंट होता है जब लॉस बहुत मिनिमम हो जाए और वहां पे ग्रेडियंट डिसेंट के मेरे हाथ खड़े हैं, इससे ज्यादा नहीं मैं कुछ कर सकता।
वो जहां पे ग्रेडियंट डिसेंट कहता है मेरे हाथ खड़े मैं कुछ नहीं कर सकता, that is a convergence point, the final convergence point. ReLu क्या करता है, पीछे से धक्का दे के रखता है, चल भी काम कर, चल भी काम कर, तुम्हारे पापा आ गए, चल काम कर ले, ये खत्म कर दे, सर आ गए। वो अक्सर बच्चे होते हैं ना क्लास के अंदर, तंग कर रहे होते हैं बच्चों को, वही सर आ गए जल्दी जल्दी पेपर कर लो, या अक्सर औकात जब नकल लग रही होती है तो वो जो एक्सेलरेशन होती है ना, वो ReLu फंक्शन उसे मोटिवेट करके रखता है, कर ले यार तू कर लेगा, मुझे पता है आज काम करके सोना है। तो वो बेचारा ग्रेडियंट डिसेंट क्या करता है, चल यार करते हैं करते हैं करते हैं, तो वो इटरेटिवली इतना एक्सेलरेट करता है कि वो मिनिमम लॉस पे आ जाता है। अब यही सवाल मैंने आपसे पहले भी पूछा हुआ है, अगर आपको नहीं याद तो जरा चेक कर लीजिएगा कि कैसे कन्वर्जेंस जो है ग्रेडियंट डिसेंट की ये काम करती है। By the way gradient descent का पता चल गया, मैं फिर आपको बताऊं, सिंपल लीनियर रिग्रेशन में हमने देखा था ना, वो एक लाइन हमने ड्रॉ की थी, मैंने फिर बोला था सारे पॉइंट इससे खुश नहीं थे, फिर वो लाइन अपने आप को एडजस्ट करती है, फिर वो सभी को खुश करने की कोशिश करती है, फिर एक ऐसे पॉइंट पे आती है जहां पे सबका लॉस मिनिमम होता है। That was the convergence point. कुछ समझ आ गई बात की, या दोबारा बना के दिखा दी जाए? मेरे ख्याल से आ गई, पढ़े लिखे बच्चे हैं सारे। ओके जी, डिसएडवांटेजेस, सारी गल कीड़े अवाम ने हर बात में निकाले होंगे। So we need to be very careful when we are learning these things. When the input is zero or negative value, the function output zero and it hinders the back propagation for those points. उन न्यूरॉन्स को जब जीरो कर देता है ना, उसकी बैक प्रोपेगेशन नहीं होती, एडजस्टमेंट सिर्फ उनकी होनी है जो जहां पे एक्टिवेशन हुई है। नहीं समझ आई? मैं आपको एक मिसाल देता हूं, पेंट वाली बात याद रखिएगा। कोट उसी जगह पे पेंट का होता है जहां पे पहले पेंट हुई हो। कभी ऐसा हुआ कि आप कहें दूसरा कोट है और फर्स्ट टाइम पेंट हो रही है? समझ आई बात की? मैं फिर मिसाल देता हूं, ये वो वाले न्यूरॉन्स को डीएक्टिवेट कर देता है जो जीरो या नेगेटिव में है, ठीक है। तो इटरेशन तो तब होगी ना जब वो पहले एक्टिवेट होंगे, बैक प्रोपेगेशन तो तब चलेगी ना उनपे। इस वजह से when the input is zero और a negative value, the function output zero and it hinders with the back propagation, ठीक है। वो इस वजह से बैक प्रोपेगेशन के अंदर मसला करता है। अब ये इनपुट फीचर वाली नहीं है, मैंने आपको बोला था हर न्यूरॉन की एक इनपुट होती है, यहां पे इनपुट वैल्यू है जी, इस न्यूरॉन में जो आ रही है, ठीक है। समझ आ रही बात की, एक्टिवेशन फंक्शन के अंदर जो आ रही है। Okay, this problem is known as dying ReLu problem. एक और प्रॉब्लम कि ReLu मर रहा है बेचारा, जा रहा है, डाई कर रहा है, क्यों बैक प्रोपेगेशन नहीं हो रही? तो इसका मतलब है कि न्यूरल नेटवर्क का न्यूरल नेटवर्क कमजोर हो गया यहाँ पे, सिंपल, बेचारा बीमार हो गया, मर रहा है। बैक प्रोपेगेशन ही एक चीज को जिंदा रख रही है ना न्यूरल नेटवर्क को एक अच्छी आउटपुट के लिए। अगर आधी चीजों की बैक प्रोपेगेशन हो ही ना तो वो खराब ही हो जाएंगे ना। मैं आपको मिसाल दे देता हूं, अभी छोटी सी मिसाल है, आपको समझ आ जाएगी। इज इट पॉसिबल कि रोजाना आप सिर्फ शर्ट चेंज करके कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाते रहो, पैंट वही रहे और पूरा साल वही रहे? तो एक वक्त ऐसा आना है, एक वक्त ऐसा आना है कि खारिश भी पड़नी है और डाइंग टांगे वाला प्रॉब्लम हो जाना है। समझ रहे हैं बात को? हमारे पास अक्सर औकात ऐसी सिचुएशंस आती हैं कि हम एक ही चीज को छोड़ नहीं देते, इग्नोर नहीं कर देते। जब हम किसी चीज को इग्नोर करते हैं तो वो हिंड्रेंस कॉज करती है। न्यूरल नेटवर्क के अंदर वो वाले न्यूरॉन्स जो जीरो या नेगेटिव थे, इसने उसको कहा कि मैंने नहीं इनको डील करना, ये सारे के सारे यहाँ पे डीएक्टिवेटेड हैं। फिर जब बैक प्रोपेगेशन हुई, वो बेचारे फिर मसला खड़े करने लगे कि हमने नहीं अब एक्टिवेट होना। So it was activating only the positive values. तो अगर उसमें से दोबारा से कोई जीरो होगी, ये फिर मसला हो गया। So at the end dying ReLu, यानी कि आहिस्ता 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 इटरेशन के बाद रेलू ने डाई कर जाना है। टेंशन ना लो, इसका भी हल है, क्योंकि जहां पे गलती है वहां पे सोल्यूशन है। लीकी रेलू साहब आ गए हैं, वो कहता है कि मैं जीरो नहीं करता, चलो ਤੁਹਾਡੀ मान लेने, थोड़ी जी नेगेटिव ले आया वैल्यू, थोड़ी थोड़ी नेगेटिव वैल्यूज भी ले आओ, ठीक है। ये वही बात है, अक्सर औकात आप कहते हैं ना कि यार आवाज नहीं आ रही तुम्हारी तरफ, सिग्नल का प्रॉब्लम, वो बंदा यकीन मानो वहीं पे बैठा होता है और कहेगा अब ठीक आ रही है। ये रेलू ने वही काम किया है, थोड़ा सा साइड पे हो गया, अब ठीक आ रही है, मतलब ये नेगेटिव से थोड़ा सा नीचे हो गया, जीरो से नेगेटिव की तरफ, कह रहा अब ठीक है, चले देखते हैं अब ठीक है कि नहीं ठीक। ये जो नीचे रेलू की, लीकी रेलू की ऑप्शन है ना, ये आप चेक कर रहे हैं, ये आप भी सेट कर सकते हैं कि मैंने 0.1x से स्टार्ट करना है, जीरो से नहीं करना। समझ रहे हैं बात को? यानी कि उस मिनिमम वैल्यू का 0.1 वो हमने लेना है और वो जितनी भी वैल्यूज हमारे पास आती हैं उनसे स्टार्ट करना है, ठीक है। एंड ये लीकी रेलू हमें फिर हेल्पफुल साबित होता है डाइंग रेलू की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। Leaky ReLu is the most common and effective method to solve a dying ReLu problem. It is nothing but an improved version of ReLu function. कुछ और नहीं है। It adds a slight slope, हल्का सा टच, हल्की फुल्की भूख में हल्का सा लीकी रेलू, हल्का फुल्का टक बाय लू। तो negative range to prevent the dying ReLu issue, ठीक है, समझ आ गई क्या होता है यहाँ पे? आप यकीन माने मैं जानबूझ के ऐसी मिसालें और ऐसे इंफॉर्मेशन आपके सामने इस तरीके से प्रेजेंट करता हूँ, वरना मुझे बहुत अच्छे तरीके से आता है सीरियस पढ़ाना।
मैं तो इतना सीरियस हूँ, मैं घर में कहता आता हूँ कि जितने भी बच्चे हैं ना रिश्तेदारों में, वो सारे डरते हैं कि बहुत सीरियस है, लेकिन जब मैं यहाँ पे पढ़ा रहा होता हूँ वो खुश हो रहे होते हैं कि यार अमार भाई आप इतने अच्छे हैं। मैं कहा अच्छा देखते हैं। तो the thing is कि ऐसी कोई मिसाल आती है तो ऑफेंड ना हुआ करें, यहाँ पे हमने चीज़ों को आसानी से समझना है। अब आप यकीन माने अगर हम थोड़ा सा रिवीजन पे जाए ना अभी, तो हमने पहले पढ़ा step function, binary step function, जिसके अंदर ऐसे करके फौरन से नीचे गिरता था और आगे जा रहा था, ठीक है। बाइनरी स्टेप फंक्शन में एक बात मैं कहनी भूल गया, बड़ी मजेदार मिसाल है मेरे माइंड में। बाइनरी स्टेप फंक्शन नहीं ना याद होता, इसको मैं ऐसे याद रखता हूं, एक बंदा ऊपर छत पे खड़ा है, नीचे गिरा आठा, सीधा ऊपर से नीचे आया, इसका मतलब फुल स्टीप कर्व है। तो आठ से आप याद रख सकते हैं कि ये बाइनरी स्टेप फंक्शन है जिसके अंदर बिल्कुल अमूदी सतह है। सिग्मॉइड फंक्शन को मैंने कैसे याद रखा था जब स्टार्ट में किया, जो स्लाइड्स आप लेते हैं ना वाटर पार्क में जाके, वो स्लाइड्स हैं ये, वो एस शेप में बनी होती हैं, ना तो ऊपर से सीधी होती है ना नीचे से, तो उस तरीके से सिग्मॉइड याद हो गया। Leaky ReLu वो बच्चों वाली स्लाइड है जो सिर्फ ऊपर से बैठते नीचे आके टिक, समझ रहे हैं ना। अब आगे चलते हैं, Leaky ReLu के कुछ एडवांटेजेस हैं, same as the ReLu function in addition to the fact that it does enable back propagation for some of the values, even for the negative values. तो ये बैक प्रोपेगेशन जब एक्टिवेट करता है फिर क्या होता है, by making this minor modification for negative input values, the gradient of the left side of the graph comes out to be a non-zero value. ठीक है, therefore we would no longer encounter dead neurons in that region. जो मर गए थे ना न्यूरॉन्स, जो एक्टिवेट ही नहीं हुए थे, वो भी एक्टिवेट हो जाने। क्यों होने हैं, मैं आपको एक रीजन बताने लगा हूं, इक्वेशन मैथमेटिकली, क्योंकि हम उन्हीं न्यूरॉन्स का पॉइंट वन परसेंट लीक कर रहे हैं। तो ये कैलकुलेशन थोड़ी सी, but it's making a huge difference in that. ये जो आपको स्लाइड सी नजर आ रही है ना, इसमें सारे के सारे न्यूरॉन्स वहां पे आ जाने हैं फॉर द वैल्यूज, ठीक है। तो इसका मतलब इतनी सी चेंज ने कितनी बड़ी जो एडवांटेजेस को उजागर कर दी। डिसएडवांटेज, अवाम राजी नहीं होती किसी भी चीज से, खास तौर पे मैथमेटिशियंस, ठीक है। और ये राजी ना हो तो बेहतर है, वरना साडे के बंदे हल्के सिस्टम पे काम ना कर सके। ये मैथमेटिशियंस हैं जो चीजों को कंप्यूटेशनली आसान बनाते हैं। When the input is zero or a negative value, the function outputs zero and it hinders with the back propagation. This problem is also known as dying ReLu problem. इसमें भी dying ReLu problem होती है, but on the way अगर आप ये वाला कांस्टेंट पॉइंट वन से कम रखें या इसको बहुत ज्यादा रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये वाला पॉइंट रीच करते करते आपके कई न्यूरॉन्स डेड होते हैं। ये एक ऐसी स्टेज आती है जहां पे सारे के सारे न्यूरॉन्स चलने लग जाते हैं, ठीक है। तो उसको कैसे फाइंड आउट करना है, वी हैव सम मेथड्स। वहां पे आता है Parametric ReLu फंक्शन। मैंने बोला ना ReLu, ReLu फंक्शन पैरामेट्रिक क्या करता है, is another variant of ReLu that aims to solve the problem by of, of gradients becoming zero for the left half of the axis. जो लेफ्ट हाफ होता है ना उसको सेट करने के लिए। This function provides the slope of negative part of the function as an argument a. By performing back propagation, the most appropriate value of a is learned automatically. So जो आप दे रहे हैं आपको तो नहीं ना पता कि पॉइंट वन ठीक है, पॉइंट टू ठीक है, पॉइंट थ्री ठीक है, पॉइंट फोर ठीक है, फाइव सिक्स सेवन एट क्या ठीक है। तो आप एक लिमिट बताते हैं कि भाई ये ले पकड़, खुद ही चेक कर ले और जो भी रखनी है वैल्यू वहां पे लर्न करके रख ले। वो आगे से कहता है ठीक है, वो फिर रख लेगा। तो वही से where a is the slope of parameter for negative values and it is learned by the by the algorithm. कोई आई समझ? अब आपको तीनों में समझ आ गई कि क्या क्या है। ये है जी ReLu फंक्शन, ये है Leaky ReLu जिसमें पॉइंट वन या समथिंग लाइक दैट आप एक डिफाइंड वैल्यू खुद से बताते हैं। यहां पे इसी इक्वेशन में ये वैल्यू लर्न करता है, राइट। तो इस वजह से ये चेंज होती रहती है नीचे वाली values based on the data set. वो जो आंसर है ना, it depends on the data, ये सच में it depends on the data here कि आपका कौन सा ReLu फंक्शन है। Parametric ReLu के अंदर आप जो चेंजेस आती हैं ना वो डिफाइंड चेंजेस होती हैं और इसकी वजह से डाइंग ReLu की प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाती है। So if you ever in encounter a problem जहां पे डाइंग ReLu का इशू बने और कुछ न्यूरॉन्स आपको वैल्यूज ही ना दें, सो यू नो कि आपको या तो ReLu या Leaky ReLu या Parametric ReLu में से एक यूज करना पड़ना है। कहाँ पे कौन सा करना है, यू शुड नो कि अगर मेरी वैल्यूज एज और फेयर और इस तरह की हैं तो मैं जीरो से स्टार्ट करूंगा, अगर मेरे पास नेगेटिव वैल्यूज आनी चाहिए तो मैं नेगेटिव स्टार्ट कर सकता हूँ, ठीक है। ओके, Parametric ReLu के एडवांटेजेस वही हैं जो Leaky ReLu से थोड़े से ऊपर हैं। जहां पे Leaky ReLu काम खराब करता है डेड न्यूरॉन्स का, ये उसको सक्सेसफुली ट्रांसफर कर देता है। The function's limitation is that it performed differently from different problems depending on the value of the slope parameter A. तो ये पूरे के पूरा फंक्शन को हिला के रख देता है depending on the A value, ठीक है। अब आपने ये नहीं करना जहां पे आपको नेगेटिव वैल्यूज ही नहीं चाहिए तो उसे पैरामेट्रिक लगा के बैठे हो वहां पे, डोंट डू दैट। क्यों? उसने सारे फंक्शन को गड़बड़ कर देनी है वहां पे। ये साइंटिस्ट हैं जिन्होंने चूज करना है कि ये है ठीक, ये ठीक है या ये ठीक है, ठीक है। समझ लगनी बात की? मिसाल के तौर पे आपको मिसाल दे देता हूं मैं।
आ, आपने कार ली है, ठीक है, और सड़क पे आपने जाते देख लिया कि हेलमेट पहन के गाड़ी चलाएं, आप तुसी हेलमेट भी ले लिया, किसी काम का है? मतलब ये गाड़ी का, गाड़ी आपका डेटा है, अगर बाइक है तो आप हेलमेट लें, कार में बैठ के हेलमेट की क्या जरूरत है? ये तो वो हिसाब होया, एक बंदा मोटरसाइकिल ते पेट्रोल पंप ते चला गया, जाके कहंदा है, भाई है तेल पा दी, ਉਹ ਤੇਲ ਪਾਇਆ ਦੋ ਸੌ ਦਾ, ਦੋ ਸੌ ਰੁਪਏ ਦਾ, ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੈਪਰ ਵੀ ਮਾਰੀ, ਉਹਨੇ ਰੱਖ ਕੇ ਲੱਕ ਚ ਮਾਰਿਆ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਵੈਪਰ ਮਾਰੇ? सो ये ReLu फंक्शन वो मोटरसाइकिल वाला वाइपर है कि आप गाड़ी में हैं, कार में हैं तो वाइपर लगवाओ भी, मोटरसाइकिल पे है तो आप कहाँ पे लगवाना है, कार में है तो हेलमेट नहीं पहनना आपने। सो यू शुड नो कि कहाँ पे कौन सा एक्टिवेशन फंक्शन यूज होना है। अगर किसी को पंजाबी की समझ नहीं आई तो उर्दू में ट्रांसलेट नहीं मैं कर सकता, जोक ठंडा हो जाना। Let's move to the next activation function जिसका नाम है सॉफ्टमैक्स, और ये मैं अगली रिकॉर्डिंग के अंदर अपलोड करूंगा।